बारिशों की उन्होंने बात की, जहां बात ये होनी चाहिए थी कि almost flood like situation Jammu में बन गई थी इन आने इन बारिशों की वजह से। वहीं वो बात कर रहे हैं कि 2031-32 में Jammu Mein Baraf पड़ेगी। क्या आपको लगता है कि कुछ पेड़ लगाने दे, लगा देने से जम्मू स्विट्ज़रलैंड बन जाएगा और Jammu Mein Baraf पड़ना क्या पॉसिबल है? आपका अपना मत क्या है?
देखें, इस तरह के बयान जो आते हैं उनको हम बड़ी केयरफुली वॉच करते हैं। एक बात, बातों के फ्लो में मत बह जाइए। बड़े लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है कि जब ये माइक सामने आता है तो वो फिर कंट्रोल जो है वो कम हो जाता है, फिर वो जो भी होता है वो निकल जाता है।
ये इल्ज़ाम आपके अध्यक्ष के ऊपर भी लगते हैं कि वो भी यही करते हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। अध्यक्ष जी जो बयान देते हैं वो सोच समझ के एक राजनीति के तहत ही देते हैं। उनकी रणनीति है कि वो उसके हिसाब से जो है वो बयान देते हैं। ऐसा
जिन इश्यूज़ को लेकर भारतीय जनता पार्टी जब ऑपोजिशन में थी बहुत वोकल हुआ करती थी, पेट्रोल के राइजिंग प्राइसेस हों या फिर महंगाई हो, इन सभी इश्यूज़ को लेकर बहुत बार देखने को मिला कि भारतीय जनता पार्टी के ही लोग आपको सड़कों पर मिलेंगे, धरना देते हुए मिलेंगे, सरकार को जो है वो लताड़ते हुए मिलेंगे। लेकिन अब प्राइसेस जो हैं वो आसमान छू रहे हैं, लोग परेशान हैं, लोग कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी तो इस पर कोई बात करके राज़ी नहीं। भारतीय जनता पार्टी के national general secretary BL Santosh Jammu Kashmir के दौरे पर आए। वो जम्मू भी आए, वो कश्मीर भी गए और उनके बयानों के बाद एक हलचल सी Jammu Kashmir में मच गई। उन्होंने इलेक्शंस के बारे में बात की और वहीं उनकी जो मीटिंग जम्मू में हुई उसको लेकर भी कई बातें अखबार में आई। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के मुख्य प्रवक्ता एडवोकेट सुनील सेठी। सेठी साहब, सबसे पहले यही कि जम्मू में जब वो आए तो जम्मू में उनकी जो मीटिंग हुई उसको लेकर अखबार में ये खबर आई कि उन्होंने दो पूर्व मंत्रियों को डांट दिया। उसके बारे में समझना चाहूँगी कि असल में वो वाकया हुआ क्या था।
देखिए, ऐसा नहीं है कि किसी को डांट दिया हो, समझाया ज़रूर होगा। जो हमारी इंटरनल मीटिंग्स होती हैं उसमें राष्ट्रीय महामंत्री संगठन का आना जो है बड़ी बात होती है और ये उनका ऑफिशियल दौरा था। वो ऐसे दौरे जो है वो हर स्टेट में करेंगे, बाकी स्टेट्स में भी जाएंगे। तो यहाँ पे जब चर्चा होती है और जब उस चर्चा में कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं अपने लीडर से, आपको फीडबैक भी लेना है लेकिन उसके साथ उनको समझाना भी है। तो मुझे लगता है कि कोई फीडबैक लेते वक्त हो सकता है कि किसी की बात के ऊपर उसको समझाने की ज़रूरत पड़ी हो, तो संतोष जी ने उनको समझाया हो कि ये बात ऐसे नहीं है बल्कि ऐसे है। तो उसको अखबार में कुछ जैसे जिस ढंग से लिखा गया, जब अखबार लिखती है तो वो उस तरीके से लिखती है कि लोगों को जो है वो मसाला पसंद आना चाहिए। वैसे नहीं होता है। संगठन में जब मीटिंग्स होती हैं तो बड़ी बार ऐसा होता है कि इन इन हाउस मीटिंग्स में हम शिकायतें भी करते हैं, हम अपनी लीडरशिप की शिकायत भी करेंगे, हम अपने काम करने के ढंग के ऊपर भी टिप्पणी करते हैं। हमारे को कुछ चीज़ें समझाई जाती हैं, कुछ प्यार से समझाई जाती हैं, कुछ ज़ोर से भी समझाई जाती हैं, लेकिन ये इन हाउस होता है, इसको बाहर नहीं निकलना चाहिए। और ये मीटिंग के बीच में क्या होता है, इसको अगर अखबार में रिपोर्ट हो जाता है तो ये as chief spokesperson of the party, as member of the core group, ये मेरे लिए चिंता का विषय है कि हमारी इन हाउस मीटिंग जो है वो बाहर रिपोर्ट कैसे होती है। तो इसके बारे में हम सोच रहे हैं कि इसका, इसके बारे में आ, कैसे किया जाए कि जब हमारी इन हाउस मीटिंग है जिसको प्रेस में नहीं छपना चाहिए। देखिए, जो फैसले होते हैं वो प्रेस में आ जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डिस्कशन के टाइम पे बड़ी ऐसी चीज़ें हैं कि जो प्रेस में नहीं आनी चाहिए, क्योंकि डिस्कशन में तो फ्री फ्लो होता है, उसमें कुछ भी बोला जा सकता है।
साथ ही में जब वो Jammu Kashmir आए, कश्मीर में भी उन्होंने बयान दिए और उसमें इलेक्शंस को लेकर बात की। क्या कहेंगे, क्या उम्मीद है अब कितनी देर तक इलेक्शंस Jammu Kashmir में अब हो सकती हैं?
देखिए, डिलिमिटेशन की प्रोसेस जो है वो अपने अंतिम चरम पे है। अगर आप मेरे से अंदाज़ा पूछेंगे, मैं I I am not a privy to it, क्योंकि मैं तो डिसाइडिंग फैक्टर नहीं हूँ, ना ही मैं उस डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का हिस्सा हूँ, लेकिन एज पॉलिटिकल एनालिस्ट मैं समझता हूँ कि maybe in two months or so delimitation process जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। और डिलिमिटेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद there is absolutely no reason कि हम उसके बाद जल्दी इलेक्शन के ऊपर नहीं आए। तो I can understand कि जैसे आ, इसके ऊपर जो है पहले स्टेटमेंट भी आई है कि बाई मार्च 2022 तक आ, मुझे लगता है कि Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी में इलेक्शन हो जाने चाहिए। अब ये फैसला जो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का है कि वो डिलिमिटेशन की रिपोर्ट आने के बाद इलेक्शन कब करवाना चाहते हैं। ये उससे पहले भी हो सकता है, हो सकता है कि उससे देर हो, लेकिन अंदाज़ा ये है कि मार्च अप्रैल 2022 के आसपास जो है वो इलेक्शन हो जाने चाहिए।
आपका अपना मत क्या है कि इलेक्शंस पहले होने चाहिए, स्टेटहुड पहले मिलनी चाहिए?
देखिए, मेरे तो सोचना है कि स्टेटहुड बनाने के लिए ग्राउंड के ऊपर पोजीशन की एग्जिस्टेंस होनी चाहिए कि जहाँ पे आप कंफर्टेबली कह सको कि ग्राउंड पे सिक्योरिटी सिनेरियो जो है, लॉ एंड ऑर्डर पोजीशन जो है वो ऐसी है कि अब तंत्र जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में डायरेक्ट रखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन जो है, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के हाथ में दिया जाना चाहिए। अब इसको असेस करने का काम जो है उसमें सिक्योरिटी एजेंसीज भी इन्वॉल्व हैं, उसमें और बड़े लोग हैं जो इन्वॉल्व हैं, जिसके बारे में फ़ैसला करने के लिए ये उन्होंने फ़ैसला करना है कि हालात जो है वो कैसे हैं, कि क्या इस हालात में लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले या स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले होम का डिपार्टमेंट जो इफ़ेक्टिव डिपार्टमेंट है उसको दिया जा सकता है या नहीं दिया जा सकता है। जैसे पिछले कुछ अरसे में टारगेटेड किलिंग हुई है, मुझे ये कहने में बिल्कुल एतराज़ नहीं है कि पाँच अगस्त 2019 के बाद अगर आप सिक्योरिटी का ग्राफ देखेंगे तो काफ़ी इम्प्रूव हुआ दिखता है और मिलिटेंसी का ग्राफ जो है काफ़ी नीचे जाता हुआ दिखता है। लेकिन पिछले कुछ अरसे में टारगेटेड किलिंग जो हुई है उसमें आ, हमारी पार्टी के लोगों को खासकर जो है वो टारगेट किया गया। इसी तरह कुछ लोगों को टारगेट करके उनको हिट किया गया मिलिटेंट्स के द्वारा। अब ये रिसेंट जो इंसिडेंट्स हुए हैं कि ड्रोन वार जो शुरू हुआ है, ये छोटी बात नहीं, ड्रोन वार को आप छोटा मत समझिए। देखिए, मिलिटेंट्स के आने को आप रोक सकते हो, मिलिटेंट्स को काम करने के लिए लोकल सपोर्ट की भी ज़रूरत है, उसको आप काउंटर इंटेलिजेंस से काफ़ी हद तक जो है उसको ग्राउंड कर सकते हो, उसको ग्राइंड भी कर सकते हो। लेकिन ड्रोन इंसान नहीं है, उसको ऑपरेट करने वाला कहीं बैठा है और वो ड्रोन को चला रहा है, और डैमेज जो है, जो जो ड्रोन टेररिज्म करने वाला है, उसका डैमेज जो है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। एक
तो आपको लगता है इस ड्रोन वॉर की वजह से जो स्टेटहुड के लिए केस बिल्ड हो रहा था वो और ज़्यादा वीकन हो गया?
नहीं, मैं ऐसा तो नहीं समझता हूँ कि वीकन हो गया, लेकिन ये ड्रोन वार जो है एक नया चैलेंज है और स्टेट के हवाले अगर सिस्टम सारा तंत्र किया जाता है तो ड्रोन वार के लिए जो स्ट्रेटेजिकल पोजीशन पे हमको आना चाहिए वो शायद उसमें सोचने की ज़रूरत है। मैं पहले ही जैसे कह रहा हूँ कि एजेंसीज के सोचने का काम है, लेकिन ये जो नया फेज़ टेररिज्म का आया है इसको यहीं पे कर्टेल करने के लिए जितनी सेंट्रल एजेंसीज हैं उनको सबको मिलके काम करना पड़ेगा। और जल्दबाजी में, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि जल्दबाजी में यूनियन टेरिटरी को स्टेट बनाना किसी के हक में नहीं है। वो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के भी हक में नहीं है, वो Jammu Kashmir के लोगों के भी हक में नहीं है, वो एडमिनिस्ट्रेशन के हक में भी नहीं है। धीरे धीरे फैसला कीजिए, क्योंकि स्टेट से यूनियन टेरिटरी बनने का जो काम था वो सत्तर साल के बाद हुआ और उसके रिजल्ट्स जो है वो आमने हमारे सामने हैं। तो बनना तो चाहिए, मैं इसमें तो दो राय नहीं है, यूनियन टेरिटरी को स्टेट बनना चाहिए, ज़रूरी तौर के ऊपर है, क्योंकि इतनी बड़ी जो यूनिट है जम्मू और कश्मीर, और लद्दाख नहीं भी है अगर हमारे साथ, तो Jammu Kashmir खुद ही इतना बड़ा यूनिट है कि इसको यूनियन टेरिटरी जो है वो ज़्यादा देर तक रखना अच्छी अच्छी सिचुएशन नहीं बनाता है। यूनियन टेरिटरी आप बाकी भी देखें तो छोटे-छोटे एरियाज़ होते हैं जिसमें यूनियन टेरिटरी बनाया जाता है, एक फुल फ्लेज्ड स्टेट को यूनियन टेरिटरी नहीं बनाया जाता है। ये हालात ऐसे थे कि जिसमें मजबूरी में बनाना पड़ा। जैसे ही ये मजबूरी ख़त्म होती है हमारे को जितनी जल्दी हो सके इसको वापस स्टेट में बनाना है। लेकिन मैं ये नहीं मानता हूँ कि ये कंडीशन होनी चाहिए कि आ, पहले स्टेट बन जाए और बाद में इलेक्शन हो जाए, नहीं, वो बात नहीं है। स्टेट बनेगी, कब बनेगी, we can't say, this is this somebody can demand, ये डिमांड हो सकती है, उसके बारे में फैसला करना जो है वो फैसले के साथ लोगों की ज़िंदगी जुड़ी है, उस फैसले के साथ सिक्योरिटी ऑफ स्टेट जुड़ी है, उस फैसले के साथ हमारी एग्जिस्टेंस जुड़ी है। तो ये फैसला सोच समझ के ठंडे मन से करना चाहिए। आ, मेरे को लगता है कि इलेक्शंस जो है वो यूनियन टेरिटरी में ही होंगी। ये मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि इलेक्शन तो यूनियन टेरिटरी में होंगे, लेकिन यूनियन टेरिटरी में इलेक्शन होने के बाद कोई ज़्यादा वक्त लगेगा इसको स्टेट बनने में, मैं ऐसे हालात नहीं देखता हूँ आज।
साथ ही में जो national general secretary B L Santhosh Jammu Kashmir आए, अटकलें ये भी लगाई गई कि वो Jammu Kashmir ये देखने आए थे कि Jammu Kashmir Bjp कितनी मजबूत है, लोगों के बीच में कितनी एक्सेप्टेबिलिटी Jammu Kashmir Bjp की है। और वहीं उनके आने से एक इंप्रेशन ये भी चला गया है कि कोई भी ये श्योर ना हो कि आपके इलाके में आप ही को मैंडेट मिलेगा। लोगों में इंप्रेशन चला गया है कि अब आपको काम करना पड़ेगा, आपकी पैरी पिछली हिस्ट्री भी देखी जाएगी, आपका काम भी देखा जाएगा और बाकी भी बहुत सारे पैरामीटर्स देखे जाएंगे, उसके बाद सोचा जाएगा कि इलेक्शंस में आपको मैंडेट मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसमें कितनी सच्चाई?
देखिए, अगर ऐसा होता भी तो गलत क्या है? अब ये भारतीय जनता पार्टी में फॉर ग्रांटेड नहीं होता है कि आपको मैंडेट मिलेगा। अगर कोई एमएलए रहा है और ये सोचे कि मुझे ही सीट दोबारा मिलनी है, ऐसा नहीं होता है। You have to perform to get the mandate. Bharatiya Janata Party में परफॉर्मेंस वॉच की जाती है और ये परफॉर्मेंस खाली एमएलएज की नहीं है। हम एमएलएज की परफॉर्मेंस को भी वॉच करते हैं, एनालाइज करते हैं, उसकी रेगुलर एनालिसिस होती है, वो स्टेट के लेवल के ऊपर भी होती है, दिल्ली के लेवल के ऊपर भी होती है, पार्टी हेडक्वार्टर के लेवल के ऊपर भी होती है। जो जितने म्यूनसिपल काउंसलर्स हैं जैसे वो काम कर रहे हैं, वी आर वॉचिंग देम। ऐसा नहीं कि कोई काम करता है और गलत काम करता है तो वो ये सोचेगा कि हमने उस उनके ऊपर नज़र नहीं रखी है।
तो जिस तरीके के बयान Bjp के लीडर्स दे रहे हैं कि जम्मू में 2031 तक बर्फ पड़ेगी, ये सारे बयानों के ऊपर भी Bjp की नज़र है।
देखिए, पार्टी की नज़र तो हर किसी के ऊपर होती है, हर किसी की परफॉर्मेंस के ऊपर होती है। फॉर ग्रांटेड जो है भारतीय जनता पार्टी में अगर कोई लेता है कि उसको मैंडेट मिल ही जाएगा तो ऐसा बात नहीं है। यहाँ से बड़े से बड़े नेता भी जो हैं उनका भी मैंडेट मिलना जो है वो उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर होता है। नाम के ऊपर भारतीय जनता पार्टी में मैंडेट नहीं दिए जाते। दूसरी बात है कि अगर संतोष जी Jammu Kashmir में आते हैं तो वो शायद परफॉर्मेंस देखने की बात नहीं है, क्योंकि परफॉर्मेंस तो वो रेगुलरली वॉच कर रहे हैं। लेकिन अगर Jammu Kashmir में आके वो ग्राउंड स्थिति को समझते हैं, नेताओं के साथ, सभी के साथ ऑलमोस्ट पर्सनल इंटरेक्शन उनकी हुई है, वो किसी मीटिंग में ऑफिस बेरर्स के साथ मिले, किसी मीटिंग में वो जो हमारे डिपार्टमेंट सेल्स हैं उनके साथ मिले, किसी मीटिंग में वो स्पोक्स पर्सन्स के साथ मिले, किसी मीटिंग में वो कोर ग्रुप के साथ मिले, मीटिंग उन्होंने एमएलए और एमएलसीज के साथ भी की, जो मंत्री थे उनके साथ भी की। तो वन टू वन मीटिंग जब भी होती है उसमें ये असेस करने के लिए कि बंदे की कैपेसिटी, कैपेबिलिटी कितनी है और उसका पार्टी में इस्तेमाल क्या हो सकता है, ये अच्छी चीज़ है। ये
इलेक्शन प्रिपरेशन की ये कड़ी है।
बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। इलेक्शन की तैयारी आ, हम मान के चलते हैं कि हम इलेक्शन के मोड में हैं। Bharatiya Janata Party is in election mode. हमारे को जब भी इलेक्शन होता है we are ready for the elections. और आ, मुझे लगता है कि बी एल संतोष जी का जो ये दौरा है, ये विज़िट है, वो Jammu Kashmir भारतीय जनता पार्टी के लिए एक अवेकनिंग काल है। हम सभी को ये ज़रूरी तौर के ऊपर समझना चाहिए कि डिले अब नहीं है और हमारी तरफ से कोई भी कोताही जो है वो पार्टी के लिए ठीक नहीं होगी। हम ये इलेक्शन, आने वाला इलेक्शन, हम Jammu Kashmir में पहला भारतीय जनता पार्टी का चीफ मिनिस्टर यूनियन टेरिटरी का बनाने के लिए इलेक्शन लड़ेंगे और वही चीफ मिनिस्टर जो यूनियन टेरिटरी का है, वही चीफ मिनिस्टर जो है Jammu Kashmir स्टेट का भी चीफ मिनिस्टर वो होगा, ऐसा भारतीय जनता पार्टी सोचती है। ये पहला मौका है कि भारतीय जनता पार्टी सीरियसली एफर्ट करेगी अपना चीफ मिनिस्टर बनाने की।
क्या कोई नाम भी आपके माइंड में आ रहे हैं कि ये चेहरे पॉसिबल चेहरे हो सकते हैं? आपका अपना मत क्या है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में नामों की कमी नहीं है और क्योंकि अब सिचुएशन वैसी नहीं है जैसे 2014 वाली थी, क्योंकि हमारे कुछ बड़े नाम जो हैं जो मंत्री पद पे बैठे, उनके मंत्री पद पे रहते हुए उन्होंने कैसे काम किए वो भी पार्टी के सामने है। तो जब समीक्षा की जाएगी कि कौन आदमी जो है वो कंसिडर किया जा सकता है चीफ मिनिस्टर के ऊपर, तो उनका पास कंडक्ट, उनकी पास परफॉर्मेंस भी कंसिडर की जाएगी। लेकिन आ, नाम जो है भारतीय जनता पार्टी के पास काफ़ी हैं जो लोग कंसिडर किए जा सकते हैं चीफ मिनिस्टर के लिए। अब ये फैसला भारतीय जनता पार्टी हेडक्वार्टर का होगा कि क्या हम किसी नाम को लेके इलेक्शन लड़ेंगे या इलेक्शन के बाद ये डिसाइड करेंगे कि हमारा नेता जो है वो कौन होना चाहिए चीफ मिनिस्टर बनने के लिए। ये बातें जो है पार्टी डिसाइड करेगी बाद में।
यहाँ पर ये भी आपसे समझना चाहूँगी कि बहुत सारे ऐसे सीनियर लीडर्स भी हैं भारतीय जनता पार्टी में जो दबे खाने जिन्हें ये लग रहा है कि उन्हें साइडलाइन किया जा रहा है। कई बातें वो कहते हैं कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस हो या जिस तरीके से डिस्कशंस भारतीय जनता पार्टी में होती है जहां उनका मत लेने की ज़रूरत है, वो निगलेक्टेड से फील कर रहे हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है? क्या हकीकत है कि youngsters though have taken over, लेकिन जो सीनियर लीडरशिप है, जो एक्सपीरियंस्ड है, जिन्होंने इस भारतीय जनता पार्टी में ही काफ़ी स्ट्रगल किया है, प्रजा परिषद के टाइम से काफ़ी स्ट्रगल किया है, आज उन्हें लग रहा है कि उनकी तो सही कोई नहीं है?
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, ये प्रोसेस रोटेशनल प्रोसेस होती है। जो कल पार्टी का अध्यक्ष था वो आज पार्टी का अध्यक्ष नहीं है। जो आज पार्टी का अध्यक्ष था आने वाले वक्त पे वो अध्यक्ष नहीं होगा, कोई और होगा। तो ये ये जो रोटेशनल लीडरशिप चेंजेस होती हैं उसमें हर आदमी को मौका दिया जाता है, लेकिन उसके टैलेंट को समझ के। तो ये नहीं है कि अगर आप अपनी जगह से हट जाते हो और आपकी जगह कोई और बन जाता है तो आपकी अहमियत कम हो जाती है। भारतीय जनता पार्टी में ऐसा नहीं होता। आज अगर कोर ग्रुप में जो डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है Jammu Kashmir के लेवल के ऊपर, अगर कोर ग्रुप में 11 या 12 लोग हैं तो उन 11 या बिकॉज कोर ग्रुप में आप 50 लोग नहीं बना सकते, तो उन 11 या 12 कोर ग्रुप के मेंबर्स के अलावा जितने सीनियर लीडर्स हैं जो हमारे मंत्री रहे हैं, एमएलए रहे हैं, जिन्होंने उस वक्त भारतीय जनता पार्टी के लिए स्ट्रगल की जब भारतीय जनता पार्टी का पावर में आने का शायद क्वेश्चन भी नहीं था। तो उनको पार्टी ने ये नहीं है कि पार्टी उनको ओवरलुक कर रही है। उनको हर, देखें, हर लीडर की कोई स्पेशलाइजेशन फ़ील्ड है। कुछ नेता जो हैं वो किसान इश्यूज़ के साथ काम करते हैं, कोई एग्रीकल्चर के साथ, कोई इलेक्ट्रिसिटी के साथ, कोई सड़कों के साथ। तो कुछ अपने अपने इलाके में बड़े ज़बरदस्त इमेज के साथ काम करते हैं। जब भी उनकी इन इश्यूज़ पे ओपिनियन लेने की ज़रूरत होती है, राय लेने की ज़रूरत होती है, भारतीय जनता पार्टी उन सबसे ओपिनियन ज़रूर लेती है। लेकिन एक पार्टी का तंत्र होता है, ये ऐसा नहीं है कि यंग ब्रिगेड ने कोई भारतीय जनता पार्टी को टेक ओवर कर लिया है। अगर कोई ऐसा सोचता है तो वो ठीक नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में आज भी ऑफ़िस बेरर में आप देखें तो बड़े सीनियर नेता हैं जो ऑफ़िस बेरर में हैं, कोर में बड़े सीनियर नेता हैं जो जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हमारे दो रहे हैं, दोनों तो कोर में हैं। जो यहाँ पे मेंबर पार्लियामेंट हैं जुगल जी, तो इतने एक्सपीरियंस्ड हैं, दो दो बार मेंबर पार्लियामेंट हैं, उससे पहले एमएलए भी रहे, वो भी तो कोर में हैं। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी सेंटर में मिनिस्टर हैं, दो बार के एमपी हैं, वो भी तो कोर ग्रुप में हैं। तो ये सोचना कि किसी को इग्नोर किया है, भारतीय जनता पार्टी इग्नोर नहीं करती किसी को। आप अपने टैलेंट के सहारे आगे बढ़ते हो। अगर आ, कोई ये सोचता है कि उसने पार्टी के लिए बहुत काम किया है और उसकी वजह से उसकी गलतियों को जो है वो पार्टी ओवरलुक कर देगी, वैसा भी नहीं होता है। पार्टी में डिसिप्लिन मेंटेन करना जो है वो ज़रूरी है। मैं चेयरमैन हूँ डिसिप्लिनरी कमेटी का, उसके नाते अगर पार्टी में कोई इनडिसिप्लिन कहीं पे दिखता है तो इनडिसिप्लिन के मामले में सीनियरिटी और जूनियरिटी जो है वो मैटर नहीं करती। हमको इन इनडिसिप्लिन पार्टी में नहीं चाहिए। डिसिप्लिन पार्टी है, डिसिप्लिन के साथ रहेंगे, आगे बढ़ने का मौका हर किसी को दी। मैं आपकी बात का ये जवाब दूँगा कि भारतीय जनता पार्टी में हर आदमी को आगे बढ़ने का मौका मिलता है। आप अगर टैलेंटेड हैं, आपको काम करने की चाह है, लोगों के लिए काम करना चाहते हैं, लोगों के बीच में काम करना चाहते हैं, पार्टी हमेशा आपको बढ़ावा देगी।
साथ ही में क्योंकि आपने मेंशन किया कि भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन मोड में है, क्या आप उन सभी फैक्टर्स के ऊपर भी नज़र दौड़ा रहे हैं जिनकी वजह से Bjp का ही इंप्रेशन जो है वो लोगों में बड़ा गलत जा रहा है? एक बयान की मैंने अभी बात की कि जहाँ जम्मू के जो मेयर हैं भारतीय जनता पार्टी से ही बिलोंग करते हैं, बारिशों की उन्होंने बात की जहाँ बात ये होनी चाहिए थी कि almost flood like situation Jammu में बन गई थी इन आने इन बारिशों की वजह से, वहीं वो बात कर रहे हैं कि 2031-32 में Jammu Mein Baraf पड़ेगी। क्या आपको लगता है कि कुछ पेड़ लगाने दे, लगा देने से जम्मू स्विट्ज़रलैंड बन जाएगा और Jammu Mein Baraf पड़ना क्या पॉसिबल है? आपका अपना मत क्या है?
देखें, इस तरह के बयान जो आते हैं उनको हम बड़ी केयरफुली वॉच करते हैं, एक बात। दूसरी बात, जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं या किसी ऐसी पोजीशन पे, स्टेचुटरी पोजीशन पे बैठे हैं, उनकी कारकर्दगी, उनके वर्किंग जो है वो पार्टी उसके ऊपर बड़ी तीखी नज़र रखती है। इसको हम इवेल्युएट, हमारे पार्टी में सिस्टम ये है कि म्यूनसिपलिटी के इश्यूज़ को देखने के लिए भी एक बड़ा नेता पार्टी का जो है वो इन इश्यूज़ को देखता है। तो पार्टी लेवल के ऊपर भी जितना म्यूनसिपलिटीज़ में काम होता है हम उसको भी वॉच करते हैं। और स्टेटमेंट देते हुए हमारे नेता जो हैं, पार्टी उनसे एक्सपेक्ट ज़रूर करती है कि आप स्टेटमेंट देते वक्त थोड़ा धीरज से काम कीजिए, बातों के फ्लो में मत बह जाइए। बड़े लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है कि जब ये माइक सामने आता है तो वो फिर कंट्रोल जो है वो कम हो जाता है, फिर वो जो भी होता है वो निकल जाता है।
ये इल्ज़ाम आपके अध्यक्ष के ऊपर भी लगते हैं कि वो भी यही करते हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। अध्यक्ष जी जो बयान देते हैं वो सोच समझ के एक राजनीति के तहत ही देते हैं। उनकी रणनीति है कि वो उसके हिसाब से जो है वो बयान देते हैं। ऐसा नहीं है कि अध्यक्ष जी से आप ये उम्मीद करेंगे कि उनसे कोई बात वैसे ही निकल गई, वैसे कोई बात नहीं निकलती है। पार्टी की एक रणनीति के तहत जो है वो भी सर्वोच्च नेता हैं Jammu Kashmir में, तो इतनी बड़ी पोजीशन पे बैठ के ऐसे ही कोई बात निकल जाए वैसा नहीं होता है, वो सोच समझ के ही बयान।
इंप्रेशन तो ये जाता है कि वो कोई बयान देते हैं, उसके बाद आपको और भारतीय जनता पार्टी के बाकी सभी स्पोक्स पर्सन्स को जो है वो डैमेज कंट्रोल करने में लगना पड़ता है और जस्टिफाई करना पड़ता है कि उन्होंने ये नहीं कहा होगा, ये कहा होगा।
नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि हमारे को भी कई इश्यूज़ के ऊपर जब कोई राय लेनी होती है, कोई ओपिनियन लेनी होती है, तो मैं तो अपने लिए कहूँगा और मेरी अपनी टीम जो है वो भी, हम लोग अध्यक्ष जी से बात करते हैं, हम उनसे ओपिनियन लेते हैं कि इस इशू के ऊपर कैसे बातचीत होनी चाहिए, क्या होना चाहिए। तो हमारी जो डिस्कशंस होती है, हमारी ओपिनियंस जो होती हैं, that is based upon the input input we are getting from the president. President साहब जब खुद एड्रेस करते हैं मीडिया को तो वो सोच समझ के करते हैं, ऐसा मेरा मानना है।
उसके अलावा जिन इश्यूज़ को लेकर भारतीय जनता पार्टी जब ऑपोजिशन में थी बहुत वोकल हुआ करती थी, पेट्रोल के राइजिंग प्राइसेस हों या फिर महंगाई हो, इन सभी इश्यूज़ को लेकर बहुत बार देखने को मिला कि भारतीय जनता पार्टी के ही लोग आपको सड़कों पर मिलेंगे, धरना देते हुए मिलेंगे, सरकार को जो है वो लताड़ते हुए मिलेंगे। लेकिन अब प्राइसेस जो हैं वो आसमान छू रहे हैं, लोग परेशान हैं, लोग कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी तो इस पर कोई बात करके राज़ी नहीं।
देखिए, मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए, लोगों की परेशानी को हम नहीं समझते क्या? अगर पेट्रोल का रेट सौ रुपये से ज़्यादा हो गया है तो क्या हमारे को परेशानी नहीं है? भारतीय जनता पार्टी आसमान में थोड़ी है, तो ज़मीन पे है ना। भारतीय जनता पार्टी का इतनी वर्कर की स्ट्रेंथ है, करोड़ों होगी हमारे वर्कर्स जो है, वो सभी सभी के सभी भी तो वही सफ़र कर रहे हैं, उनको भी तो पेट्रोल का प्राइस देना है, सब्जियों के प्राइस बढ़ते हैं, दालों के प्राइस बढ़ते हैं, उनको भी देना है।
इन दिक्कतों को जानते हुए भी आप तो समझदार हैं, इसलिए आप समझ सकती हैं कि पिछले अगर दो साल का आप देखें, कोरोना के साथ हम लड़ाई लड़ रहे हैं, गवर्नमेंट की आमदनी कम है इस पर, इस अरसे में, क्योंकि इंडस्ट्री को काफ़ी धक्का पहुंचा है, मार्केट्स लगातार बंद होने की वजह से व्यापार भी कम है, तो गवर्नमेंट को जो डायरेक्ट टैक्सेस आते हैं वो भी कम हुए, जो इनकम टैक्स आता है वो भी कम हुआ, इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो भी कम हो गए। जब खर्चा कम हो गया, उसी काल में खर्चे जो इनकम कम होगी उसी काल में खर्चे जो हैं वो आसमान को छूते हैं, क्योंकि कोविड काल में जब लड़ाई होती है तो कोविड में लड़ने के लिए कितना पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, आप हम शायद इस पीड़ा को नहीं समझते। देखिए, कोविड की दवाई की कीमत जो है चौदह पंद्रह सौ रुपया मार्केट में है। हम लोग शायद उस दवाई को अफोर्ड कर सकते थे, तो फैमिलीज जो हैं कुछ अफोर्ड कर सकती थी, मिडिल क्लास भी अफोर्ड कर सकती थी, क्या लोअर क्लास अफोर्ड कर सकती थी? जिस और लोअर क्लास में आप इस चीज़ को ध्यान रखिए कि बच्चों की तादाद या फैमिली, जॉइंट फैमिली में बड़ी तादाद होती है, संख्या बड़ी होती है, तो आप अगर लेके चलें कि एक फैमिली में दस लोग हैं, दस लोगों का मतलब है कि तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपया, पंद्रह हज़ार रुपया वैक्सीन एक डबल कर लीजिए तो तीस हज़ार रुपया, हर फैमिली को तीस हज़ार रुपया खर्चना है। अगर मोदी जी साथ छोड़ देते पब्लिक का और हर परिवार को तीस हज़ार रुपया अपनी जेब से निकालना पड़ता, वो परिवार जो लोअर इनकम ग्रुप पे हैं, तो वो ये बोझ वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फैसला कि सबको वैक्सीन मुफ्त लगेगी। अब इस पै, ये पैसा कहाँ से आएगा? और उसी उसी दौरान अगर चीन का हमला लद्दाख में होता है तो हमारे को मॉडर्नाइजेशन करने के लिए वेपनरीज को राफेल भी लेने हैं, बाकी हथियार भी खरीदने हैं। ये ये ऐसी खर्चे हैं जो कि प्रोबेबली सर्कमस्टांसेस ने क्रिएट किए।
ये सारे डिलेमास तो कांग्रेस के टाइम पे भी हुआ करते थे, पोलियो की वैक्सीन भी फ्री थी, तब भी पेट्रोल के प्राइसेस जब राइज होते थे तो Bjp सड़कों पर ज़रूर होती थी। सरकार समझाती थी कि हमारी ये ये हमारी कंपल्शंस हैं, लेकिन Bjp कहती थी कि नहीं, लोग भी सफ़र कर रहे हैं और कोविड में भी लोगों ने भी सफ़र किया, पीपल लॉस their jobs, बहुत सारे लोगों की आमदनी और ज़्यादा कम हो गई, तो ये सफरिंग्स तो आम लोगों की भी है।
अगर आपको लगता है कि चेचक की वैक्सीनेशन और कोरोना की वैक्सीनेशन में कोई फ़र्क नहीं है, तो फिर हमारे को रिविज़िट करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा दोबारा दोबारा सभी को कि एक पेंडिंग पेंडेमिक की सिचुएशन क्या होती है और एक नॉर्मल बीमारी, नॉर्मल वायरस की पोजीशन क्या होती है। जितना खर्चा कोविड की फाइट में लगा, इतना कभी किसी में नहीं लगा। दुनिया की बड़े से बड़ी इकानमी टूट गई है। कोविड की लड़ाई में जो इकानमीज इतनी स्ट्रांग थी कि वो पूरी दुनिया को चलाती थी, आज वो इकानमीज टूटी हुई है, गिरने के कगार पे है। ये नॉर्मली नहीं होता।
मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि जैसे ही हमारी इकानमी की पोजीशन संभलती है तो हमारे को पेट्रोल के प्राइसेस भी कम करने हैं, हमारे को बाकी चीज़ों के प्राइसेस भी कम करने हैं। अगर हम आज पेट्रोल का प्राइस कम नहीं करते तो फिर हम चीज़ों के प्राइसेस को और ज़्यादा आगे बढ़ने से रोक नहीं सकते, क्योंकि गवर्नमेंट के पास पैसा भी तो होना चाहिए। वो पैसा आएगा कहाँ से? आज अगर आप बावजूद इसके कि भारत जो है इतने बड़े संकट से गुजर रहा है, क्या हमने सड़कों के निर्माण कहीं कम कर दिया? वो तो उसी स्पीड पे चल रहा है। क्या हमारी प्रोग्रेस जो है वो कम हो गई, डेवलपमेंट कम हो गई, ग्रोथ कम हो गई? नहीं हुई, पैसा तो आ रहा है। तो इसलिए कुछ दिक्कतें ज़रूरी हैं, लेकिन क्या राष्ट्रहित में, मैं ये Bjp की बात नहीं है, ये राष्ट्रहित की बात है, क्या राष्ट्रहित में जो थोड़ी सी तकलीफ है प्राइस राइज की कुछ देर के लिए, ये कुछ ज़्यादा देर के लिए नहीं रहेगी। कोविड कोई बड़ा लंबा चलने वाला नहीं है। थर्ड वेव का जो थ्रेट थी, वो थर्ड वेव की थ्रेट लगता है कि शायद वो जो है एक्चुअल में ना हो, तो ये लंबा चलने वाला नहीं है। कोविड से बाहर निकलने के बाद हमारी आर्थिक स्थिति जो है वो मजबूत बनेगी। मैं मुझे लगता है कि कॉन्स्पिरेसी जो मानते हैं, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी मानते हैं, जो सोचते हैं कि कोविड चाइना ने जानबूझ के क्रिएट किया, मुझे उसको मानने में कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि कोविड की पहले की सिचुएशन अगर आप देखते हैं तो उसमें चाइना से इंडस्ट्री सारी उठ के भारत में आने के लिए तैयार थी, जितनी बड़ी कंपनीज थी, एम एन सी, एम एन सी से वगैरह। कोविड के चलते हुए जो हमारे पास एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज थी वो भी कम हो गई। तो ये जानबूझ के फैलाया हुआ जो है वो वायरस हो सकता है, लेकिन कुछ भी हालात हों, कुछ भी हालात हों, बढ़े हुए दाम जस्टिफाई समय में, हालात में हो सकते हैं। लंबी देर तक बढ़े हुए दाम जो है वो जनता के हित में नहीं है। भारतीय जनता पार्टी इसके ऊपर काम कर रही है, मोदी जी इसके ऊपर काम कर रहे हैं कि जितनी जल्दी से जल्दी होगा कीमतों को स्टेबलाइज करेंगे।
आखिर में सेठी साहब, इस टाइम पर क्या आपको लगता है Jammu Kashmir में कंप्लीट पॉलिसी पैरालिस है, पैरालिसिस है, जहां पर एक तरफ कोई नई रिक्रूटमेंट की एडवर्टीजमेंट होती है तो लोग सड़कों पर उतर आते हैं, रिसेंटली एसआई की पोस्ट एडवर्टाइज हुई फिर बच्चे सड़कों पर उतर आए, वहीं अब तो टेंथ क्लास तक के बच्चे जो हैं वो सड़क पर धरना देते नजर आ रहे हैं। क्या आपको लगता है कंप्लीट पॉलिसी पैरालिसिस देखने को मिला कि जो आज से पहले कभी इतना देखने को नहीं मिला, अब हर कोई व्यक्ति ये समझता है कि बस धरना देने से हमारा काम हो जाएगा?
देखिए, मुझे दो चीज़ें हैं इसमें। एक तो यह है कि ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो रिस्पॉन्सिव उतनी नहीं होती जितनी political form of government. Political form of government में दस नुक्स हैं। आप उसमें अगर कोई आपका काम नहीं करता है आप उसको गाली भी निकाल सकते हो, एलिगेशन भी लगाते हो, आपने करप्शन कर दी, आपने भाई भतीजावाद कर दिया, काम नहीं करते हो वगैरह, कुछ भी कर सकते हो। And you can force your elected representative to work, because उसने वापस आपके पास आना है ना वोट लेने के लिए।
उसने नहीं आना, उसकी पार्टी ने आना है, लेकिन ब्यूरोक्रेट ने तो आपके पास नहीं आना है, उसको ज़रूरत नहीं है। तो ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो उतनी रिस्पॉन्सिव नहीं होती। हालांकि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब अच्छा काम कर रहे हैं, he is from politics, he understands कि लोगों के साथ जुड़ना जो है वो कितना ज़रूरी है। उनकी लगातार कोशिश है कि लोगों के हित में काम किया जाए, लेकिन जिनसे वो उन्होंने काम करवाने हैं वो तो ब्यूरोक्रेट है, वो उतना रिस्पॉन्सिव नहीं बनते। दूसरी बात ये है कि लोगों को भी अपनी एस्पिरेशंस को थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। देखिए, अगर कोई बच्चा टेंथ में फेल हो जाता है तो वो कहेगा नहीं मैं फेल तो हो गया हूँ लेकिन फिर भी मुझे पास कर दो, मुझे आपने अगली क्लास में बिठाना है। वो कैसे होगा? आप एक प्रोसेस से, एग्जामिनेशन की प्रोसेस से गुजरे हो, आप फेल हो गए हो, अब फेल होने के बाद इस चीज़ के ऊपर क्या लड़ाई होगी कि आप फेल नहीं हुए पास हो गए। अगर आपको लगता था कि पेपर नहीं होने चाहिए तो आपको पहले ही इसके ऊपर once you have taken a chance of participation, उस पार्टिसिपेशन के चांस के बाद अगर होता है। इसी तरह रिक्रूटमेंट की जो बात है, जो जेन्युइन इशू है, जो जेन्युइन इशू है रिक्रूटमेंट के बारे में, ये यूथ के साथ जुड़े हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी ये ज़रूर मानती है कि जिनकी जेन्युइन प्रॉब्लम है उन प्रॉब्लम्स को दूर होना ही चाहिए। और जब भी ऐसे कोई इशू आते हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, वो इशू लेके हम लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की एडमिनिस्ट्रेशन में जाते हैं। अपनी तरफ से पूरी कोशिश होती है कि उसमें से जितने ज़्यादा से ज़्यादा मसले हल हो सकें वो हो जाए। हंड्रेड परसेंट हो सकता है नहीं हो, लेकिन पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट तक जो है वो हम हल करवा लेते हैं। लेकिन अगर कोई रिक्रूटमेंट की बात हो या सर्विसेज की बात हो और उसमें इशू जो है वो अनरियलिस्टिक हो या ऐसा इशू हो कि जो कानून के ख़िलाफ़ है, या कोई अगर सोचता है कि यहाँ पे लगा, यहाँ पे पचास हज़ार नौकरियाँ हर महीने के हिसाब से निकल जाएं, वो भी नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी की ये भी सोच है कि Jammu Kashmir में जो गवर्नमेंटल एम्प्लॉयमेंट है उसके एवेन्यूज़ उतने ज़्यादा नहीं हैं। उसका एक रीज़न ये है कि अगर आप Jammu Kashmir में सर्विसेज की पोजीशन को देखें तो जितने लोग सर्विस सेक्टर में हैं, गवर्नमेंट की मैं बात करता हूँ, जितने गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट में हैं, एक्चुअल ज़रूरत जो है वो उनसे आधी भी नहीं है। हम ऑलरेडी डबल से ज़्यादा लोगों को जो है वो एम्प्लॉयमेंट पे रखे हुए हैं, जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा। और फिर उसके बाद एक बड़ी फौज जो है वो ad hoc, daily wager, work charge, मतलब अब एडाक होगा, डेली वेजर होगा, वर्क चार्ज होगा, इन रियलिटी तो बैकडोर अपॉइंटमेंट है, ये तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस से नहीं हुआ है। But over the period of time इन लोगों की अब एस्पिरेशंस हैं कि अब इन्होंने कम्पीट भी नहीं कर पाए, अब लोग काफ़ी सालों से, कहीं तो दस पंद्रह सालों से भी काम कर रहे हैं। तो हमको लगता है कि it is too late in the date now to consider कि ये कैसे अपॉइंट हुए थे, किस प्रोसेस से हुए थे, क्योंकि अब इनकी फैमिलीज़ भी होगी, बच्चे भी होंगे, अब इनको छोड़ना जो है आधे रास्ते में छोड़ना अब जो है वो ठीक नहीं है। तो हम ये भी ज़रूरी तौर के ऊपर गवर्नमेंट के साथ बात करते हैं कि एक तरीका बनाया जाए जिससे फेज्ड मैनर में ही सही, ये जो जो आशा रखे हुए हैं कि हमारे हमारी नौकरियां पूरी हो जाए, पक्की हो जाए, उनकी उस आशा को भी जो है वो मीट करना चाहिए। ये तादाद जो है अब लाख फैमिली से ऊपर है। एक आदमी एक फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, तो लाख फैमिलीज Jammu Kashmir जैसी यूनियन टेरिटरी में जो एक उम्मीद लगा के रखी हैं कि उनके साथ फाइनली जो है वो इंसाफ होगा और उनकी रेगुलराइजेशन होगी, वो ज़रूरी तौर के ऊपर होनी चाहिए। आप एक ही मौके के ऊपर मत कीजिए, एक ही टाइम पे मत कर दीजिए, फेज्ड मैनर में कर दीजिए, लेकिन करना तो है हमारे को। ये देखें, कोई भी अगर ये सोचता है अपने मन में कि डेली वेजर्स होंगे या डाक डाक सर्विसेज होंगी या वर्क चार्ज एम्प्लॉई होंगे, इनको रेगुलराइज नहीं करना है, तो वो सपने को दुनिया में में होगा, किस प्रोसेस से होगा, वो एक सोचने का विषय ज़रूर हो सकता है। लेकिन Bharatiya Janata Party stand with them. हमारा ये मानना है कि जो लोग 15-20 साल, 10 साल से ज़्यादा अरसा से जो है वो गवर्नमेंट की पक्की नौकरी के आशा में एडॉक सर्विसेज के ऊपर जो उस पोस्ट की असल तनख्वाह से शायद उसका पांचवा हिस्सा भी नहीं होगा, उसके ऊपर कम कर रही हैं, उनको डिनाई करना कि आपके पास राइट नहीं है रेगुलराइजेशन होने का, किसी भी तरीके से कोई भी बहाना हो, हमें नहीं लगता है कि वो जस्टिफाइड है।
बहुत बहुत शुक्रिया। यानी कि भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन मोड में है और जैसा कि इन्होंने साफ तौर पर कहा कि हर एक भारतीय जनता पार्टी के ही मेंबर को ये ध्यान देना चाहिए कि उसके हर एक बयान के ऊपर, उसके हर एक एक्शन के ऊपर नज़र रखी जा रही है और जब इलेक्शन का मैंडेट बांटने की बारी आएगी, ये सारी चीज़ें कंसिडर की जाएंगी।